दोस्तों फाइनली यामाहा की r3 India में फिर से लॉन्च होने वाली है। यह बाइक पहले भी इंडिया में सेल की जाती थी, लेकिन कंपनी ने इसे डिसकंटिन्यू कर दिया था। फिर से वापस यह bike B S six phase two engine के साथ में लॉन्च हो रही है। इस वीडियो में इस बाइक की पूरी डिटेल जानकारी आपको देने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले बाइक के लुक और डिजाइनिंग की बात करते हैं। तो बाइक का लुक और डिजाइन यामाहा की आर वन फाइव के जैसा ही देखने को मिलने वाला है। इसमें कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं होंगे, लेकिन इसके फीचर्स में बहुत सारे चेंजेस देखने को मिलेंगे क्योंकि ये 300 सीसी की बाइक है। बाइक के एग्जैक्ट इंजन की बात करें तो इसमें आपको 321 सीसी का liquid cool single cylinder four valve engine मिलेगा, जो लगभग 42 बीएचपी की पावर और 30 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। इसमें आपको सिक्स स्पीड गियर बॉक्स मिल जाते हैं और इस बाइक में आपको बहुत सारे एडिशनल फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे कि इसमें क्विक शिफ्टर, ट्रैक्शन कंट्रोल और स्लिपर क्लच मिल जाते हैं। और इसके मीटर कंसोल की बात करें, इसमें आपको फुली डिजिटल मीटर कंसोल मिल जाता है, जिसमें कि ब्लूटूथ कनेक्टिविटी का फीचर्स रहेगा। साथ में आपको turn by turn navigation, voice command, ये सारे फीचर्स आपको मिलने वाले हैं। बाइक के टायर की बात करें तो इसमें आपको आर वन फाइव से ज़्यादा चौड़े टायर मिलने वाले हैं। फ्रंट में वन टेन बाई अस्सी सेक्शन का और रियर में बहुत ज़्यादा वाइडर मिल जाएगा वन फिफ्टी बाई सिक्सटी सेक्शन का, जो कि दोनों ही रेडियल टायर रहने वाले हैं। टायर की क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिलने वाली है इस बाइक में। सीट आपको वही स्प्लिट मिल जाएगी जैसे कि आर वन फाइव में मिलती है। बाकी फ्यूल टैंक की बात करें तो इसमें आपको चौदह लीटर का फ्यूल टैंक मिलेगा और इसकी माइलेज की बात करें तो इसमें आपको ज़्यादा माइलेज तो देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन फिर भी बीस पच्चीस किलोमीटर के आसपास इसमें आपको माइलेज देखने को मिल जाएगी। बाकी इंडिया में इसके प्राइसिंग की बात करें तो इसका एक्सपेक्टेड प्राइस है फोर लाख ट्वेंटी थाउजेंड रुपए के आसपास। बाकी आप लोगों को क्या लगता है इसका कितना ऑन रोड प्राइस होना चाहिए इंडिया में, comment करके ज़रूर बताइएगा। और इसका इंटरनेशनल मार्केट में जो प्राइस है वो साढ़े चार हजार डॉलर है। और आप लोगों को यह बाइक कैसी लगी comment करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक भी कर दीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.